वेट्ट कोरुमगन मंदिर में उत्सव वल्या कोईकल महल के दक्षणी हिस्से में स्थित वेट्ट कोरुमगन मंदिर तिरुवनंत पुरम के एतिहासिक किलाक शेत्र में स्थित एक महत्वपूर्ण पूजास्थल है मंदिर का इतिहास वेट्ट इतिहास के एक महत्वपूर्ण चरण से संबंधित है जब वेट्ट पर शत्रुओं के आकर्मन का खत्रा मंद्रा रहा था उस समय राणी उमयम्मा ने उत्तरी केरल में कोटड़ीम से एक बहादुर शूरवीर राजकुमार केरला वर्मा की मदद मांगी थी केरला वर्मा की मदद से राणी ने अपने दुश्मनों पर विजय प्राप्ट किया और वर्मा को वेनाड शाही कबीले में शामिल कर लिया गया। कहा जाता है कि किले के भीतर स्थित तेवारत कोईकल और वलिया कोईकल महल का निर्मान केरला वर्मा के आदेश पर किया गया था। तेवारत कोईकल रानी का प्रधान निवास बन गया और केरला वर्मा वलिया कोईकल में निवास करने लगे। लोगप्रिये परंपरा के अनुसार, राज दर्बार में प्रसिद्ध मंत्रियों के एक समू के द्वारा वलिया कोईकल के सामने केरला वर्मा की हत्या कर दी गई थी. सामान अफवाह यह थी कि इस कारणामे को किसी और ने नहीं, बलकि खुद रानी ने बढ़ावा दिया था. यह भयानक घटना 1696 इसवी में हुई थी. वेट्टकुरुमगन की पूजा आम तोर पर मलाबार्क शेत्र में होती थी, ना की केरल के केंद्रिये और दक्षणी हिस्सों में. एक तालीस दिनों तक चलने वाले इस उत्सव का आयोजन हर साल नवंबर और दिसंबर के महीनों में होता है. इस उत्सव के दौरान उत्तरी केरल के करूर नायरों एक बार में एक हजार आठ नारियल तोड़कर भगवान को एक विशेश चड़ावा चड़ाते हैं. पुराने जमाने में दस हजार आठ नारियलों का इस्तमाल किया जाता था. झाल किया जजए लगना जारियलों का विशेश चाड़ाते हैं.